ओम गणेश, हर हर महादेव। कर्मकांड बाय आनंद पाठक में एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है। और इस अक्षय नवमी पर केवल भगवान श्री हरि के इस एक नाम का भी कोई मनुष्य स्मरण करता है तो पुत्रार्थी को पुत्र प्राप्त होता है, विद्यार्थी को विद्या प्राप्त होती है, दरिद्रता से जो जूझ रहा है मनुष्य वह दरिद्रता से मुक्त होता है। जिनकी कुंडली में, जिनके परिवार में पितरों की समस्या है, पितृदोष आदि, उससे वह मुक्त होता है। जिनकी जन्म कुंडली में अरिष्ट युतियां है वह भी कहीं ना कहीं शांत होती है। जिनकी महादशा चल रही है अरिष्ट ग्रहों की तो वह भी महादशा शांत होती है। जिनको वाणी की समस्या है वह कहीं ना कहीं वाणी की बोलने की दिक्कतें, समस्या आदि है, कहीं ना कहीं उसमें भी लाभ होता है। और मूल रूप से भगवान श्री हरि की पूर्ण कृपा प्राप्त होती है अगर कोई मनुष्य इस नाम का स्मरण करता है तो। और वो नाम क्या है, उसको मंत्र के स्वरूप में कैसे जपा जा सकता है, कहाँ पर जपना है, वह सब कुछ आज मैं आपको बताऊंगा। अगर आपको यह विषय वीडियो आदि पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके घंटे का चिन्ह दबाइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जो नाम वह है वह श्री हरि का नाम है दामोदर। चलते बैठते उठते फिरते सोते समय, सोने से पहले, कल यानी कि अक्षय नवमी रविवार के दिन प्रातः काल से लेकर रात्रि काल तक कोई भी मनुष्य केवल दामोदर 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 करता है, वह भगवान हरि का सर्वाधिक प्रिय बन जाता है। और प्रसन्न होकर जो मैंने आपको बोला, जो लिखा हुआ है वह सर्वस्व प्राप्त होता है। अब इसी मंत्र को, आ, इसी नाम स्मरण को मंत्र के स्वरूप में जपना है तो कैसे जप सकते हैं? तो दो विधान है। एक विधान धात्री मूल्य, अर्थात आप आंवले के वृक्ष या अगर आपने घर में ही गमले में लगाया है तो गमले के आगे बैठकर संभव है तो गौ माता के घी का दिया प्रज्वलित करें और इस मंत्र की माला जाप करें, ओम दामोदराय नमः। घी किसी भी प्रकार से, दिया किसी भी प्रकार से कीजिए, खड़ी बात, लेती बात, मिट्टी का दिया, ये दिया, वो दिया, वो कोई मैटर नहीं करता है। केवल दिया प्रज्वलित करें और इस मंत्र की माला जो है वह लाल चंदन, सफेद चंदन, तुलसी जी या रुद्राक्ष की माला का प्रयोग कर सकते हो। यथाशक्ति माला करनी है, ऐसा नहीं है कि एक करिए तीन करिए, जैसे आपकी जो भी समय संयोग वश, जो भी समय हो, जैसा भी संयोग हो उस प्रकार से। लेकिन किसी भी समय यह मंत्र जाप कीजिए, ओम दामोदराय नमः।
अक्षय पुण्य फल देगा। अगर आंवले का पेड़ प्राप्त ना हो तो आप आठ आंवले घर में लाइए और घर में ही आंवले लाकर आप उस आंवलों के सामने बैठकर अवश्य ही इस मंत्र का स्मरण जाप आदि कर सकते हो। वो भी ना कर पाए, आंवला ना प्राप्त हो तो अवश्य ही घर में शालिग्राम शिला के सामने बैठकर ओम दामोदराय नमः उन्हीं मालाओं से, जैसे रक्त चंदन है अर्थात लाल चंदन, सफेद चंदन, रुद्राक्ष या फिर तुलसी जी की माला से आप यह मंत्र जाप कर सकते हो। कहने का तात्पर्य यह है कि कल अक्षय नवमी पर जो कोई भी मनुष्य दामोदर केवल नाम स्मरण भी करता है वह भी दामोदर प्रिय और हरिप्रिय बन जाता है और भगवान की पूर्ण कृपा उन्हें प्राप्त होती है। बाकी इसके विशेष कोई नीति नियम आदि कुछ भी है नहीं, केवल एक नाम दामोदर दामोदर दामोदर, और वह कल इस अक्षय नवमी पर हमें अवश्य जपने चाहिए, नाम स्मरण बोलने चाहिए, मंत्र जाप आदि करने चाहिए। ये था आज का विषय और वीडियो। अगर आपको यह विषय वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। बहुत जल्द मिलते हैं नए विषय और वीडियो के साथ, तब तक आप देखते रहिए कर्मकांड बाय आनंद पाठक मेरे साथ। ओम गणेश दामोदर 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 ओम दामोदराय नमः।